एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम यहाँ पर बात करेंगे जो E C S T ten Hungary का आज के दिन का यहाँ पर पहला मुकाबला होगा जो खेला जाएगा डुना बॉगडेन CC versus royal tigers के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है आपको लास्ट तक वॉच करना है। सबसे ज़रूरी काम भाइयों, अगर आपने अब तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि फाइनल टीम न्यू प्लेयर्स के स्टैट्स और ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर आपको वहीं पर मिलता है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी सबसे पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप ईजिली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मुकाबला स्टार्ट होगा बारह पैंतालीस पर, सेम ग्राउंड पर मैच है, आर्टिफिशियल विकेट है। एवरेज स्कोर अस्सी से एक सौ बीस बनता है। तीस मुकाबले हो चुके हैं, पंद्रह जीते हैं, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने पंद्रह में चेज हुआ है। देखो इस मुकाबले के स्टैट्स में आपको बताऊं उससे पहले एक जरूरी चीज़ बता दूं कि इस मुकाबले से पहले यानी कि साढ़े बारह बजे होगा यहाँ पर आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर का फाइनल और डेढ़ बजे यहाँ पर मैच होगा इंडिया वुमेन्स वर्सेस बांग्लादेश। तो दो अच्छे मैचेस आ रहे हैं। तो इस मैच में ना मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, या फिर आप सजेशन मानिए, जो भी मानिए, कि आपको स्मॉल लीग नहीं खेलना है। आपको इन मैचेस में सिर्फ ग्रैंड लीग्स खेलना है। स्मॉल लीग के लिए मैच बिल्कुल सेफ नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि रॉयल टाइगर्स की जो टीम है ना वो फुल एक्सपेरिमेंट मोड में चल रही है। रॉयल टाइगर्स की टीम ने भाई हर मैच में आठ से नौ बॉलरों का यूज़ किया है। तो समझ रहे हो आप, दस तो पूरे ओवर होते हैं, आठ से नौ बॉलर हर मैच में यूज़ कर रहे हैं। तो रॉयल टाइगर्स के मैच में आप सिर्फ ग्रैंड लीग खेलना, ये मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ, बहुत अच्छा। डीसीसी की टीम की बात कर लेते हैं पहले। लास्ट के छः में से दो मैच जीती, चार मैच हारी। ओपन करेंगे यदविंदर सिंह और रोहित कुमार। यदविंदर सिंह की बात करूँ, बॉलिंग कम करवाई है। लास्ट के छः मैच में सिर्फ एक ही ओवर डाला है जिसमें एक विकेट है और बल्ले से दस, सैंतीस, इकतीस, बत्तीस, चार, जीरो है। लास्ट के दो मैच उतने अच्छे नहीं रहे, लेकिन प्लेयर ठीक ठाक है, पिक कर सकते हो। रोहित कुमार, अब देखो इस बंदे ने ना तीन मैच में दो दो ओवर डाले, वहां पर छह विकेट है, लेकिन बाकी के तीन मैच में इसने बॉलिंग ही नहीं करवाई। ये थोड़ा सा अजीब चीज़ है, लेकिन हो रही है। तो लास्ट के छः मैच में छः विकेट है, बल्ले से छः जीरो चार आठ अठारह आठ है, रख लेना टीम में। तो सलमान मीर चार और जीरो है। धीरज गायकवाड़ ये अच्छा प्लेयर है, डेथ में भी एक ओवर अभी डाल रहा है। लास्ट के पाँच में जो इसने खेले हैं उसमें चार विकेट है और बल्ले से यहाँ पर ग्यारह जीरो जीरो और चार है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अब्दुल हसीब तो बहुत बढ़िया बैटिंग बॉलिंग कर ही रहा है। लास्ट के छः मैच में टोटल छः विकेट, बल्ले से अठारह जीरो नौ पच्चीस not out बाईस not out अठारह है। सुबान तारिक है, ये नीचे खेल रहा है, उतना खास रिकॉर्ड भी नहीं है, चौबीस एक एक दो दो बैटिंग चौंतीस है। लास्ट मैच में अच्छी नोक खेल गया था, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्राई करना स्मॉल लीग का पिक है नहीं। कृति कुमार दयाफुल्ले ये भी एक हिटर है, लेकिन नीचे बैटिंग कर रहा है, ग्यारह दस not out तैंतीस उन्नीस not out सोलह। ये जो दोनों प्लेयर है ग्रैंड लीग में काम आ सकते हैं। कुशल गबाने चार मैचेस में यहाँ पर आठ ओवर पूरे डाले, लेकिन विकेट सिर्फ दो है, बल्ले से ग्यारह की है, रन भी बहुत लुटा रहा है। क्रिस डोवेल कुछ मैच में ओपन किया है, लेकिन ज़्यादातर मैच में नीचे ही खेला है, बल्ले से एक चौदह उन्नीस not out तेरह पच्चीस नौ not out है, उतना खास रिकॉर्ड है भी नहीं। विवेक सिंह ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा अगर इसकी टीम पहले बॉलिंग करे, क्योंकि डेथ में आता है। लास्ट के जो छः मैचेस हैं वहाँ पर सात विकेट्स हैं।
और Venkata Narasimhan off break bowler, last के छः मैच में चार विकेट है, ये भी आपको दो ओवर डालता नजर आ सकता है। यहाँ से अभी देखो मैं रख रहा हूँ यदविंदर सिंह, रोहित कुमार, धीरज गायकवाड़, अब्दुल हसीब और कुश यहाँ से विवेक सिंह। बाकी आप चाहो तो वेंकट नरसिम्हन या फिर कुशल गमाने में से किसी को पिक कर सकते हो। बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टैट्स आपको शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे अब्दुल हसीब, धीरज गायकवाड़, डेथ में आएंगे डी गायकवाड़, के गबाने, बी नरसिम्हन। सामने जो टीम है वो है रॉयल टाइगर्स की टीम। इनकी टीम लास्ट के पाँच में से चार मैच जीती है और बहुत एक्सपेरिमेंट करती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करती है। समझाऊंगा आपका कैसे। दर्शन ने लगातार ओपन किया, इंपॉर्टेंट रहेगा। नौ है, चालीस है, साठ है, उनसठ है, जीरो है, बिल्कुल टीम में होना चाहिए। खैबर दिलदार ये भी ज़्यादातर मैच में ओपन ही आया है, जीरो है, पंद्रह है, उनचास है, चार रन, जीरो विकेट है, मतलब एक अच्छी पारी है, उसके अलावा फ्लॉप है। लास्ट मैच में एक ओवर की बॉलिंग भी करवा गया था, तो ओपन में अगर आता है तो रखना पड़ेगा। वकर महमूद है, लास्ट के जो पांच मैच इसने खेले उसमें इसने टोटल ओवर डाले चार, जिसमें इसके नाम चार विकेट है और बल्ले से सत्ताईस नो डाउट सात और छब्बीस है। लास्ट मैच में वन डाउन बैटिंग भी करने आया था, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। अभितेश प्रसाद सबसे मेन बॉलर, लेकिन इसको भी लगातार दो दो ओवर नहीं मिल रहे। लास्ट के छः मैच में इसको मिले टोटल पाँच मैच में मिले टोटल छः ओवर, जिसमें इसके नाम टोटल विकेट है छः और बल्ले से यहाँ पर सात, चार, चालीस नो डाउट अठारह है। प्लेयर बहुत शानदार है, बस दो दो ओवर नहीं मिल रहे। अब्दुल मन्नान को दो दो ओवर लगातार मिल रहे हैं, लास्ट के पाँच मैच में यहाँ पर चार विकेट्स हैं। साई गौतम लास्ट के पांच मैच में इसको मिले हैं छः ओवर, जिसमें एक विकेट है, बल्ले से यहाँ पर सैंतीस है, तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, स्मॉल लीग का पिक है नहीं। टोनी गोम्स दो मैच में एक ओवर डाला जिसमें दो विकेट है। अब देखो इनको एक ऐसे ही एक एक ओवर मिले हैं सबको। लोकेश बला भी लास्ट मैच खेला, एक ओवर डाला, एक विकेट था। हबीब हबीब दिलदार ये एक ट्रम्प बन सकता है, लोगों ने इसको कम लिया हुआ है, लेकिन नहीं, ये दो दो मैच दोनों मैच में दो दो ओवर मिले, हालांकि विकेट सिर्फ एक है लेकिन दोनों मैच में दो दो ओवर मिले और दस मैच में बारह विकेट है, तो अच्छा बॉलर बन सकता है। मोहम्मद सकलेन पाँच मैच में चार ओवर डाल के एक विकेट है। सदा सैयद पाँच मैच में पाँच ओवर डाल के एक विकेट है, तो सबको मतलब एक एक ओवर ज़्यादातर मिला है, दो ओवर यहाँ पर बहुत कम बॉलर्स को मिले हैं। यहाँ से मैं रखूँगा दर्शन, खैबर दिलदार, वकर महमूद, अभितेश प्रसाद, अब्दुल मनन और नीचे से हबीब दिलदार को इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि लगातार दो दो ओवर डाल रहा है। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई खेलता है तो उसके स्टैट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। स्टार्टिंग ओवर डालेंगे अभितेश प्रसाद, अब्दुल मनन, वकर महमूद, डेथ में आएंगे खैबर दिलदार, एल बाला और एस सैयद। एनालिसिस वाला जो पार्ट था इस मैच का वो हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। भाइयों नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको डेमो टीम दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना जरूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो जो कमेंट्स पर आप टैप करोगे तो जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हो, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। दोनों जगह से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में विकेट कीपिंग सेक्शन से दर्शन को रखा है, बैटिंग सेक्शन से खैबर दिलदार, अब्दुल हसीब, यदुविंदर सिंह, ऑलराउंडर सेक्शन से डी गायकवाड़, अभितेश प्रसाद, वकर महमूद। बॉलिंग सेक्शन से विवेक सिंह, अब्दुल मनन, रोहित कुमार और हबीब दिलदार। Captain Abhitesh Prasad, vice captain Abdul Haseeb. लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम जो भी होगी टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में दिया हुआ है। धन्यवाद।